Hi everyone, my name is Pankaj Dhingra and as you all know me by now, I am a proud FinTrammer. A warm welcome guys to all of you to our channel. Today we'll be discussing कि ACCA exemptions क्या-क्या होती हैं और किस-किस को मिलती हैं। बहुत सारे बच्चे जो डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे हैं, चाहे वो बीकॉम हो, चाहे वो एमकॉम हो, चाहे वो CA IPCC qualified हो, चाहे वो CA final में हो, चाहे वो CA final qualify करने के बाद हो, सब ये जानना चाहते हैं सर कि हमने सुना है सर ACCA सर वैल्यू करता है आपकी करंट क्वालिफिकेशन को, करंट स्टेटस को, आपने जितने जितने एग्जाम क्लियर किए होते हैं उसको। सर हमें लेकिन अभी भी क्लियर नहीं है सर कि ACCA की Exemptions कितनी होती हैं सर और कैसे मिलती हैं। बिल्कुल ठीक। And that is the reason my friend we thought it is all the more worthwhile to be here and have a detailed discussion on that. तो शुरू करें, आज हम सारी चीजें अनकवर करेंगे। Should we get in there? Yes sir. But before we really jump in, please subscribe to our channel FinTram Global and press the bell icon for keep getting these informative videos and the related updates. तो चलें डिस्कशन शुरू करें आज Exemptions पे। Yes sir, alrighty. सबसे पहले बच्चे मैं बात करूंगा कि आपको Exemption समझने से पहले ACCA का पूरा Course Structure पता होना जरूरी है। ACCA में बेटे टोटल 13 एग्जाम्स होते हैं और इसके बारे में हम डिटेल डिस्कशन कर चुके हैं कि वो कौन से होते हैं, उनका पैटर्न क्या होता है, कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, आपको कौन-कौन से एग्जाम्स देने होते हैं, उसका करिकुलम क्या होता है, उसकी मोडालिटी क्या होती है, टाइमिंग क्या होता है, ये सब हम डिस्कस कर चुके हैं अपने वीडियो में, जहां हमने ACCA Course Structure को डिटेल में डिटेल में समझा। मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन में दे रहा हूं, आप उस पर क्लिक करके ACCA Course Structure को डिटेल में समझ सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। मैं बात करूंगा बच्चे सबसे पहले Exemptions की जो हमारे बीकॉम स्टूडेंट्स को मिलती है। मैं ACCA Course Structure में जो टोटल 13 सब्जेक्ट हैं ये आपको दिखाता हूं and then will talk on कि आपको Exemptions कितनी मिलती हैं। इन टोटल 13 सब्जेक्ट में बच्चे अगर आप बीकॉम क्वालिफाइड हैं, अगर आपने बीकॉम क्वालिफाई किया हुआ है तो आपको पहले 4 सब्जेक्ट जो कि 3 नॉलेज लेवल के होते हैं, business and technology, management accounting, financial accounting and the corporate and business law, जो कि स्किल लेवल का पहला सब्जेक्ट है, ये चारों सब्जेक्ट आपको एग्जाम्प्ट हो जाते हैं बच्चे। आपको ये 4 सब्जेक्ट के एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। अगर आप बीकॉम क्वालिफाइड हैं तो ये 4 सब्जेक्ट आपको एग्जाम्प्ट।
अब एक क्वेश्चन कई बार बच्चे पूछते हैं वो ये कि सर अगर मैं एमकॉम हूं तो क्या मुझे कुछ एक्स्ट्रा एग्जेम्पशन मिलेगी? तो आंसर is no. MCom और बीकॉम अगर आपने किया हुआ है या सिर्फ बीकॉम भी किया हुआ है तो भी आपको सिर्फ चार ही एग्जेम्पशन मिलती हैं और यही वो चार एग्जेम्पशंस हैं। अगर आपने एमकॉम भी किया हुआ है तो एग्जेम्पशंस आपकी चार ही रहने वाली हैं। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है। तो चलो हम आगे चलते हैं। अब हम बात करेंगे अगर आपने CA IPCC क्लियर किया हुआ है, हो सकता है आपकी ग्रेजुएशन अभी चल रही हो, हो सकता है ऐसे बहुत सारे बच्चे आते हैं हमारे पास जिनकी ग्रेजुएशन चल रही है बट CA IPCC क्लियर हो गई है, बहुत अच्छी बात है। अगर आपकी CA IPCC क्लियर है और किसी कारण से आप सोचते हैं कि आपने ACCA करना है तो आपको ACCA में कितनी एग्जेम्पशन मिलेंगी? तो आपको ACCA में पांच एग्जेम्पशंस मिलती हैं बेटे। पहले तीन नॉलेज लेवल के सब्जेक्ट जो कि हैं business and technology, management accounting, financial accounting, ये तीन नॉलेज लेवल के सब्जेक्ट और दो स्किल लेवल के सब्जेक्ट आपको एग्जेम्प्ट हो जाते हैं जो कि है टैक्सेशन और ऑडिट एंड इंश्योरेंस। ये दोनों सब्जेक्ट आपके एग्जेम्प्ट हो जाते हैं एट the skill level और तीन नॉलेज लेवल के सब्जेक्ट तो हैं ही, तो पांच सब्जेक्ट आपके एग्जेम्प्ट हो जाते हैं अगर आपने CA IPCC क्लियर किया हुआ है और आपकी बीकॉम अभी क्वालिफाई नहीं हुई है। सर सर मैंने तो CA IPCC भी कर लिया सर, सर मेरी तो बीकॉम भी हो गई है सर, अब मैं क्या करूं सर, सर CA inter हो गई सर, सर बीकॉम हो गई सर, अब क्या करें सर? तो चलो उस पर चलते हैं। In that case you would get six exemptions my friend. पांच जो मैंने अभी बोला जो कि business and technology, financial accounting, management accounting, taxation और ऑडिट एंड इंश्योरेंस है ही, उसके अलावा आपको कॉर्पोरेट एंड बिजनेस लॉ भी एग्जेम्प्ट हो जाता है। छह पेपर एग्जेम्प्ट हो जाते हैं बच्चे अगर आप BCom plus CA IPCC qualified हो या CA inter हो। अगर आपने ये किया हुआ है तो आपको छह पेपर एग्जाम्प्ट हो जाते हैं ACCA में, आपको बाकी के सात एग्जाम ही देने होते हैं। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है। अब हम बात करते हैं बच्चे उन उन स्टूडेंट्स की जिन्होंने CA क्वालिफाई किया हुआ है। ओ ओ ओ सर CA final के स्टूडेंट्स के बारे में बात नहीं करोगे? मैं करूंगा बच्चे, बट एक बारी मैं बात करूंगा CA qualified स्टूडेंट्स के लिए। मैक्सिमम एग्जेम्पशन बच्चे जो ACCA देता है किसी को भी जो CA qualified है, मैक्सिमम एग्जेम्पशन उसी को मिलती है, वो होती है नौ एग्जेम्पशन बच्चे, जो कि तीन नॉलेज लेवल के सब्जेक्ट होते हैं जो हम पढ़ चुके हैं, business and technology, management accounting, financial accounting, ये तीनों सब्जेक्ट एग्जाम्प्ट और छह सब्जेक्ट स्किल लेवल के भी एग्जाम्प्ट हो जाते हैं जो कि corporate law, performance management, taxation, financial reporting, audit and assurance and financial management है। And you know that all. Alright, CA qualified हो तो ये नौ पेपर एग्जाम्प्ट, सिर्फ चार पेपर देने हैं and just get it going.
बट एक गुड न्यूज ना बच्चे मेरे पास उन सब स्टूडेंट्स के लिए है जो मैं जेन्युइनली डिटेल में कवर करना चाहता हूं आपको बताने के लिए, वो ये कि वो बच्चे जिनका CA IPCC बच्चे क्लियर हो गया है, बिल्कुल ठीक है सर, और जो कि CA final में है बट किसी कारण से उनका CA final क्लियर नहीं हो रहा है, बट उन्होंने ग्रुप दिया, लेट्स से उन्होंने ग्रुप वन दिया और ग्रुप वन में उन्होंने फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में 40 ले आए बट ग्रुप क्लियर नहीं हुआ, ओके सर, या फिर वो स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट में 40 ले आए बट उनका ग्रुप क्लियर नहीं हुआ, किसी भी कारण से हो सकता है आपका टोटल ना बनाओ। In that case also ACCA recognise करता है आपके इन एग्जाम्स को जहां आपने 40 प्लस मार्क्स अचीव किए हैं, और इन दैट केस आपका स्किल लेवल का, स्किल लेवल का फाइनेंशियल रिपोर्टिंग और फाइनेंशियल मैनेजमेंट भी एग्जेम्प्ट हो जाता है। Isn't that very good news? Yes sir. Sir अगर मेरे ग्रुप टू में कॉस्टिंग में आ गए हूं सर 40 प्लस, तो क्या मेरा परफॉर्मेंस मैनेजमेंट भी स्किल लेवल पे एग्जेम्प्ट हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा बेटे। कहने का मतलब यह है बेटे कि जो CA qualified को 9 एग्जेम्पशंस मिलते हैं वो CA IPCC क्लियर को ही मिल सकते हैं अगर उसने CA final के अटेम्प्ट दिए हुए हैं और financial reporting, strategic financial management या स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट के अंदर वो 40 प्लस मार्क्स लाया हुआ है, तो उसको ये तीन सब्जेक्ट, 6 तो IPCC क्लियर करने के बाद ही मिल रहे थे, ये तीन और जो स्किल लेवल के सब्जेक्ट हैं ये भी एग्जेम्प्ट हो जाते हैं। तो आपको सिर्फ रिमेनिंग 4 एग्जाम ही देने होते हैं जो कि एक CA qualified को देने होते हैं। Isn't that a wonderful thing? Yes sir. Does that help you from the standpoint of understanding कि exemptions होती कितनी है? Yes sir. That is the reason my friend we wanted to discuss this, because ये कंफ्यूजन हमारे पास बहुत सारे बच्चों से आती है, बट बिकॉज बच्चों ने बहुत सारे कोर्सेज किए होते हैं, बहुत सारी चीजें ऑलरेडी कवर कर चुके होते हैं, तो they really want to know कि सर हमें एग्जम्पशंस कितने मिलते हैं। We tried covering I would say on the macro level what we get as max in terms of queries, but बच्चे अगर आपकी कोई और क्वालिफिकेशन है या कोई और आपने की हुई है चीज जिस वजह से आपका स्टेटस डिफरेंट है, तो do, do write it in the comment box. We'll pick it up and we'll also make a video on that and we'll answer it there and then. Is that clear? Yes, sir. Hope this video was helpful, my friend. And if it is yes, then do <laughs> circulate this in your CA fraternity amongst your CA friends so that they also can get to know about this and take the benefit from this. Do subscribe to our channel FinTram Global and of course press the bell icon for keep getting the updates. I'll see you again. Till then, this is Pankaj Dhingra signing off.